भारत के पड़ोसी देश Bangladesh में फैली आरक्षण विरोध को लेकर फैला विद्रोह ने इतना भयानक और बड़ा रूप ले लिया कि पूरा Bangladesh इस आग में जल रहा है। यहाँ तक कि राष्ट्रपति भवन, प्रधानमंत्री भवन में घुस करके और प्रधानमंत्री आवास में घुस करके उपद्रवियों ने लूटपाट मचाई। ना सिर्फ उपद्रवियों ने लूटपाट मचाई बल्कि तोड़फोड़ की भी घटना को अंजाम दिया है और Bangladesh की प्रधानमंत्री देश छोड़कर भाग चुकी है, भारत में उन्होंने शरण ले लिया है। लेकिन सबसे बड़ी भयावह बात यह है कि Bangladesh की तरह ही अब हमारा भारत भी आरक्षण को लेकर जलने को तैयार है और कहा तो यहाँ तक जा रहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को भी Bangladesh की प्रधानमंत्री की तरह देश छोड़कर भागना पड़ेगा और इस आग में घी डालने का काम chirag paswan कर रहे हैं, tejashwi yadav कर रहे हैं, जीतन राम मांझी कर रहे हैं। और आखिर ऐसा क्या हो गया है कि Bangladesh की तरह ही हमारे भारत में भी ऐसी आग लग सकती है। हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को भी छोड़कर, देश को छोड़कर भागने की नौबत आ सकती है। पूरा मामला क्या है, पूरा मामला पाँच से आठ मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं positive India. इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, प्रधानमंत्री को Bangladesh की प्रधानमंत्री shekh Hasina को देश छोड़कर भागने पर मजबूर होना पड़ा है और आरक्षण विरोध की लहर ने ऐसा भयावह रूप ले लिया कि पूरा का पूरा Bangladesh जल रहा है। आखिर Bangladesh की तरह ही हमारे भारत को भी जलाने की साजिश शुरू हो चुकी है और सुप्रीम कोर्ट के एक ऐतिहासिक निर्णय से tejashwi yadav, chirag paswan इतने उबले पड़े हैं कि अब आग में घी डालने का काम कर रहे हैं। आखिर सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्या निर्णय सुना दिया है, ऐसा क्या फैसला सुना दिया है जिससे chirag paswan और tejashwi yadav छटपटाने पर मजबूर हो चुके हैं और सड़कों पर नंगा नाच शुरू करने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन हम उससे पहले आपको Bangladesh के बारे में बता देते हैं कि आखिर Bangladesh में आखिर ये विद्रोह की ज्वाला कैसे भड़की और इसके बाद आखिर क्या स्थिति है। आपको बताते चले कि Bangladesh में तीस प्रतिशत आरक्षण स्वतंत्रता सेनानियों के बच्चे, दस प्रतिशत महिलाओं को और दस प्रतिशत जो है अलग जिलों के लिए, जबकि छह प्रतिशत एथनिक माइनॉरिटी को आरक्षण दिया जा रहा था। और इस आरक्षण को दिए जाने के विरोध में Bangladesh की जनता सड़क से लेकर संसद तक विद्रोह कर बैठती है और इसकी आग को वहां की प्रधानमंत्री shekh Hasina शांत नहीं कर पाती है। और ये आग इतनी भयावह रूप ले लेता है कि आप तस्वीरों के माध्यम से देख पा रहे होंगे कि सड़कों पर आगजनी की जाती है, सरकारी संपत्ति को लूट खसोट किया जाता है, सैकड़ों ट्रेनों में आग लगा दी जाती है, प्रधानमंत्री आवास में हजारों की संख्या में आरक्षण विरोधी समर्थक पहुंचकर बवाल मचाते हैं। यहां तक कि shekh Hasina की साड़ी और पेटीकोट तक विद्रोही प्रधानमंत्री आवास से लूट कर ले जाते हैं। कोई कुर्सी लूट रहा था, कोई एसी लूट रहा था, कोई पंखा लूट रहा था, तो कोई यहाँ तक कि टॉयलेट में चलाने वाला फ्लश तक लूट रहा था और यहाँ तक कि प्रधानमंत्री आवास के एक एक सामान को लूट लिया गया है। और आपको बताते चले कि अब वहाँ पर तख्ता पलट हो चुका है और सेना सत्ता संभाल सकती है। जब प्रधानमंत्री आवास को आरक्षण विरोधी समर्थकों ने जब घेर लिया, उस समय सेना ने प्रधानमंत्री shekh Hasina को मात्र 45 मिनट का समय दिया और इस 45 मिनट में shekh Hasina सबसे पहले प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देती है और उसके बाद सेना द्वारा मुहैया कराया गया हेलीकॉप्टर से भारत आ जाती है। और अभी बताया जा रहा कि प्रधानमंत्री shekh Hasina, जो कि पहले Bangladesh की प्रधानमंत्री थी, अब ही वह भारत के नई दिल्ली में है, भारत की राजधानी नई दिल्ली में है। और ये भी बताया जा रहा कि यहाँ से वह लंदन के लिए निकल सकती है। लंदन में उनकी काफ़ी प्रॉपर्टी है और वे अपने परिवार समेत वहाँ बसने के फिराक में है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर ये आग क्यों भड़की, तो आपको बताते चले कि जिस प्रकार से आरक्षण Bangladesh में दिया जा रहा था, ठीक उसी प्रकार से हमारे भारत में भी आरक्षण दिया जाता है और वोट बैंक को खुश करने के लिए आरक्षण पर आरक्षण, आरक्षण पर आरक्षण सरकार देती आ रही है। और इसकी विद्रोह की ज्वाला अब भारत में भी भड़कना शुरू हो चुका है और सुप्रीम कोर्ट का एक ऐतिहासिक निर्णय आता है और सुप्रीम कोर्ट एससी एसटी आरक्षण में क्रीमी लेयर का प्रावधान लागू करने का निर्देश जारी करती है और इसी के बाद बवाल मच गया है। Tejashwi Yadav हो या फिर chirag paswan हो, ये लोग स्वार्थी लोग हैं और आखिर हम इनको स्वार्थी कैसे कह रहे हैं वो आपको आगे पता चल जाएगा। आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि आखिर क्रीमी लेयर होता क्या है। आपको बताते चले कि क्रीमी लेयर ओबीसी कैटेगरी में लागू है और अब उसको एससी एसटी कैटेगरी में लागू करने का प्रावधान बनाने का निर्णय एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट द्वारा सुनाया गया, जिसके बाद Tejashwi Yadav और chirag paswan की फटी पड़ी है। आखिर फटी क्यों पड़ी है, तो आप ये जान लीजिए कि क्रीमी लेयर कहता है कि 8 लाख, जैसे मान लीजिए कि आप या हम, मान लीजिए कि हम एससी समुदाय से हैं, यानी कि हम मान लीजिए कि एक पासवान जाति से हम बिलोंग करते हैं। अब इसमें क्या है कि हमको आरक्षण मिल गया और हमारी इनकम आठ लाख रुपए तक है या उससे ज़्यादा अगर सालाना है तो हमारी आने वाली पीढ़ी को आरक्षण का लाभ नहीं मिल पाएगा। क्रीमी लेयर यही कहता है कि अगर एक परिवार के सदस्य को अगर आरक्षण का लाभ मिल चुका है तो उसकी अगली पीढ़ी को आरक्षण का लाभ ना दिया जाए, और क्रीमी लेयर का प्रावधान यही कहता है। जबकि हमारे देश में अभी की जो एस सी एस टी को जो आरक्षण व्यवस्था है, इसमें क्या है कि पिता को भी आरक्षण मिलेगा, पुत्र को भी आरक्षण मिलेगा और उसकी अगली पीढ़ी जो आएगी उसको भी आरक्षण मिलेगा। और यही सब कुछ Bangladesh में हो रहा था कि स्वतंत्रता सेनानियों के पीढ़ी दर पीढ़ी तीस प्रतिशत आरक्षण दिया जा रहा था। इसी को लेकर बवाल मच गया और ऐसी आशंका अब भारत में भी जताई जा रही है कि भारत में भी गृहयुद्ध ऐसा ऐसा कुछ हो सकता है। अब सबसे बड़ी बात समझने की यह है कि जो राजा का बेटा, यानी कि Tejashwi Yadav का कहना है, chirag paswan का कहना है कि सिर्फ और सिर्फ राजा का बेटा ही राजा बनेगा, बाद बाकी लोग जूठा गिलास पत्तल उठाने का काम करेगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि एक बार जो राजा बन चुका है अब उसकी अगली पीढ़ी को राजा नहीं बनाएंगे बल्कि किसी दूसरे को राजा बनाएंगे, ताकि समानता आ सके, हर व्यक्ति, हर एस सी एस टी समुदाय का हर एक परिवार तरक्की कर सके। ये कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट का ऐतिहासिक और ये निर्णय जो है काफ़ी सराहनीय है। लेकिन इस पर Tejashwi Yadav का chirag paswan पतीला लगा रहे हैं। आपको बताते चले कि एस सी एस टी में ही बहुत सारी ऐसी जातियां हैं जिनको आरक्षण का लाभ ठीक से मिल भी नहीं पाता। यानी कि Tejashwi Yadav जी का कहना है कि यादव में अगर आरक्षण अगर मिल रहा है तो सिर्फ लालू प्रसाद यादव के परिवार को मिलना चाहिए, बाद बाकी यादव जो है सो अलुआ छीलने का काम करेंगे। chirag paswan का भी यही मंतव्य है कि सिर्फ और सिर्फ रामविलास पासवान के परिवार को एससी के तहत मिलने वाले आरक्षण का लाभ मिले, बाद बाकी पासवान जी जो है अलुआ छीलने का काम करेंगे। यानी कि ये लोग यही चाहते हैं कि जिसको आरक्षण का लाभ जो पीढ़ी दर पीढ़ी ले चुकी है आगे भी वह पीढ़ी दर पीढ़ी आरक्षण का लाभ लेती रहे। और आप जान लीजिए कि नाई हो, फिर धोबी हो या फिर वाल्मीकि समाज जिसको डोम भी कहा जाता है देसी भाषा में, इन लोगों को आरक्षण का लाभ कभी नहीं मिल पाए। यानी कि ये लोग कहीं ना कहीं राजशाही लाना चाहते हैं, समानता के अधिकार के ये लोग विरोधी हैं। आप लोगों की इस पर क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। वहीं जीतन राम मांझी अब सामने आए हैं और उन्होंने कहा है कि वह जिस मुसहर जाति से ताल्लुक रखते हैं उस समाज को आखिर आरक्षण का लाभ कहाँ मिल पाता है, क्योंकि एससी में भी बहुत सारी जातियां हैं और इन सब में जो ज़्यादा दबंग है वह पूरा का पूरा आरक्षण का लाभ उठा लेती है। ओबीसी में जो है उसी तरीके से होता है, जनरल में भी आप देखें तो उसी तरीके से होता है। जबकि क्रीमी लेयर यह कहता है कि अगर किसी परिवार का एक व्यक्ति अगर आरक्षण का लाभ ले चुका है, यानी कि वह उसके परिवार का विकास हो चुका है, वह नीचे से अगर उठ चुका है, तब दूसरे को इसका लाभ मिलना चाहिए, जो कि होना भी चाहिए, ये जायज बात भी है। इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा, क्योंकि आप भी इस देश के वासी हैं। और प्रधानमंत्री के बारे में कहा जा रहा कि अब हम लोग ऐसी लड़ाई छेड़ने वाले हैं कि इस देश के प्रधानमंत्री को भी, नरेंद्र Modi जी को भी देश छोड़कर भागना पड़ेगा। उन लोगों से उन लोगों से यही कहना चाहते हैं कि भारत को Bangladesh समझने की गलती कभी मत करना, क्योंकि यहाँ की सेना जो है विश्व की सबसे अनुशासित सेना है। इसे पाकिस्तान और Bangladesh जैसे भिखमंगों देशों से हमारे देश की तुलना करके कहीं ना कहीं तुम हमारे देश का अपमान कर रहे हो। ऐसा अपमान नहीं होना चाहिए। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।